देखेंगे, रेखिक सम्मिती और घूर्णन सम्मिती से संबंदित कुछ और उदाहरण. राहुल और मनीशा नीचे तर्शाई आकरिती पर चर्चा कर रहे थे. राहुल का मानना था कि इस आकरिती में दो सम्मीत रेखाएं यानि लाइन्स ओफ सिमेट्री है एवं क्रम पारह की गूर्णन सम्मिती यानि रोटेशनल सिमेट्री है. लेकिन मनिशा का मानना था कि इस आकरिती में 6 सम्मीद रेखाएं हैं और क्रम 6 की गुणन सम्मिती है ज्याद कीजिए राहुल के समझ सही है या मनिशा की यहाँ राहुल ने जरूर एक उरध्वाधर सम्मीत रेखा यानी vertical line of symmetry और एक शैतिच सम्मीत रेखा यानी horizontal line of symmetry खेची होगी और सोचा होगा की आकरिती में 2 सम्मीत रेखाएं हैं राहुल और सम्मीत रेखाएं खीचना भूल गया होगा इसी तरह उसने सभी कोनों की गिंती की होगी जो 12 है और समझा होगा कि यहां 12 कोने हैं इसलिए गुणन सम्मिती का करम भी 12 होगा यह भी गलत समझ है इसलिए हम कह सकते हैं कि राहुल की समझ गलत है आपको याद होगा कि यदि आकरिती को एक रेखा के अनुदीश मोड़ने पर आकरिती के दो भाग परस पर समपाती यानि कोइंसिडन्ट हो जाएं तो आकरिती में रेखिक सम्मिती होती है और वह रेखा एक सम्मीत रेखा कहलाती है इस तरह से इस आकरिती में इस प्रकार से पहली, इस प्रकार से दूसरी, इस प्रकार से तीसरी, इस प्रकार से चौथी, इस प्रकार से पांचवी और इस प्रकार से छटी सम्मीत रेखा खीच सकते हैं इसमें हम और सम्मीत रेखाएं नहीं खीच सकते इसलिए हम कह सकते हैं कि आकरिती में छो सम्मीत रेखाएं है घुनन सम्मिती की जाँच करने के लिए आकरिती पर एक बिंदू दर्शाएंगे ध्यान रहे यह बिंदू आकरिती का हिस्सा नहीं है आपको यह भी याद होगा कि आकरिती को घुमाने पर यदि वह पहले जैसे दिखती है तो आकरिती में घुनन सम्मिती होती है जिस कोण पर आकरिती को घुमाने पर हमें घुनन सम्मिती दिखाई देती है उस कोण को हम घुनन का कोण कहते हैं एक पूर्ण चक्कर में जितने घोणन के कोन होते हैं, उनकी गिंती को हम घोणन का क्रम कहते हैं यहां इस आकृति में 60 degree, 120 degree, 180 degree, 240 degree, 300 degree, 307 degree इत्यादी 6 कोणों पर गुमाने के बाद हमें घुणन सम्मिति दिखाई देती है इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस आकृति में क्रम 6 की घुणन सम्मिति है इससे अभम कह सकते हैं कि मनीशा की समझ सही है अगला उदारण नीचे दी गई साड़नी को पूरा कीजिए अंग्रीजी वर्णमाला यानि इंग्लिश एल्फबेट के अक्षर C के मध्ध से जाती हुई एक शैतिज रेखा इसे दो भागों में बाटती है जिससे उपरी आधा भाग और नीचे का आधा भाग एक दूसरे के दरपन प्रतिपिम दिखाई देते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक सम्मीत रेखा है इस रेखा के अलावा और कोई भी सम्मीत रेखा C पर नहीं खीची जा सकती इसलिए हम कह सकते हैं कि C में सिर्फ एक सम्मीत रेखा है इसी तरह हम C को एक पूर्ण चक्कर के लिए गुमाएं तो हम देखते हैं कि सिर्फ 360 डिगरी के गुणन पर सिर्फ एक बार हमें पहले जैसी आकरिती दिखाई देती है इसलिए हम कह सकते हैं कि C में क्रम एक की गुणन सम्मीती है इसी तरह आप N की पंक्ती स्वयम भरिए अब तीसरी पंक्ती के इस आकार को देखिए क्या इसमें हम कोई सम्मीत रेखा खीच सकते हैं सोचिए सोचिए बिल्कुल सही इसमें एक भी सम्मीत रेखा नहीं खीची जा सकती इसलिए इस आकरिती में सम्मीत रेखाऊं की संख्या शून्य है इसी तरह इस आकृती को अगर हम 120 डिग्री के कोण पर, 240 डिग्री के कोण पर और 360 डिग्री के कोण पर घुमाते हैं तो हमें पहले जैसे ही आकृती प्राप्त होती है चुकि एक पूर्ण चक्कर के घुणन के दोरान हमें तीन बार पहले जैसी आकरिती दिखाई देती है इसलिए हम कह सकते हैं कि इस आकरिती में क्रम तीन की घुणन सम्मिती है अब आप दिये सभी आकारों के लिए सार्णी को स्वयम पूरा कीजिए तो आज हमने देखे रेखिक सम्मिती और घुणन सम्मिती से संबंदित कुछ और उदारन